हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूँ वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इसमें एमसीक्यू के अंतर्गत आपके समक्ष क्वेश्चन रहेगा जो हर एक एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। चाहे आप एसएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे यूपीएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, तो काफ़ी महत्व रखेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज जो है एमसीक्यू क्या कहता है। यहाँ पर जो हम कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर, जीवन की मौलिक इकाई। जीवन की मौलिक इकाई यानी फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए होता है। तो देखा जाए अगर हम क्वेश्चन की यहाँ पर बात करें तो हमारा यहाँ क्वेश्चन आया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग कोशिका में निर्मित पदार्थ के भंडारण, संशोधन और पैकेजिंग में मदद करता है। आपको यहाँ पर बताना है कि कोशिकांग कोशिका में निर्मित पदार्थों को कौन पार्ट जो है भंडारण, संशोधन और पैकेजिंग में मदद करता है। ऑप्शन आपके समक्ष है, देखिए ग्लोक्सी ग्लोक्सी उपकरण, बी है नाभिक, सी है माइटोकॉन्ड्रिया, डी है क्लोरोप्लास्ट। तो जो ऑप्शन आपको सही लगता है और जो वास्तविक में सही है उसको आप टिक कीजिए, अपने नोटबुक पे लिखिए और मुझे कमेंट करके बताइए। ठीक है, तो आपने अपना आंसर सोच लिया होगा, विचार भी कर लिया होगा। अब बात यहाँ क्वेश्चन के एनालाइज करने की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग कोशिका में निर्मित पदार्थों के भंडारण, संशोधन और पैकेजिंग में मदद करता है। तो देखा जाए तो इसका आंसर भी क्लियर है कि ग्लोक्सी उपकरण जो है ये सारे कार्य करता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कभी भी जगह एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहीं कहीं ये भी पूछ लेगा कि ग्लोक्सी उपकरण का क्या कार्य है। अगर आपको पता होगा कि यह भंडारण, संशोधन और पैकेजिंग में मदद करता है तो उस बेस पे भी आपका आंसर सही जाएगा। यानी देखा जाए तो एमसीक्यू यहाँ पर ट्विन वन है, ये क्वेश्चन के रूप में भी कार्य कर सकता है और एमसीक्यू में भी कार्य कर सकता है, क्योंकि आपको पता है साइंस में जो है लंबे लंबे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि नाभिक का महत्वपूर्ण कार्य क्या है। नाभिक का महत्वपूर्ण कार्य क्या है? क्या ये प्रकाश संश्लेषण है, बी सेलुलर प्रजनन करना कराना है, या सी लिपिड संश्लेषण करना है, या डी प्रोटीन संश्लेषण? देखिए यहाँ पर क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। नाभिक का महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है, नाभिक कौन सा कार्य जो है यहाँ संपन्न करती है? तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो फटाक से मुझे आंसर का जवाब दीजिए, क्योंकि आप महत्वपूर्ण हो, आपको जो है एग्जाम में बैठना है तो आपको जो है पहले क्वेश्चन करना है, क्योंकि जो बच्चे पहले आंसर देते हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण उनके लिए होता है। इससे उनका नॉलेज का पता चल जाता है कि वो कितने जो है पानी में है और कितना जो है एग्ज़ाम के प्रति जो है सशक्त है। क्योंकि यहाँ पर ना तो आपकी ट्रिक चलेगी और ना ही आपका जो है यहाँ पर कोई दूसरी बात चलेगी, ना निंजा हथौड़ा चलेगा, ना जापानी टेक्निक चलेगी। कहते हैं जब पढ़ाई करते हो तो टेक्निक के जगह पर अगर आप दिमाग यूज़ करोगे तो वो बेहतर होता है। कई जगह पर ये बात बताई जाती है कि निंजा टेक्निक हम यूज़ करेंगे, हम ट्रिक यूज़ करके आपको जो है अच्छे से अच्छे नंबर दिलवा देंगे। भाई आप इतने कहते इतने समझदार तो हो ही हो कि बिना पढ़े लिखे बिना पढ़े हम किसी चीज़ को जो है ट्रैक नहीं कर सकते, किसी चीज़ को जो है हम आगे नहीं बढ़ा सकते। जहाँ पर भी आपको ऐसी बातें दिखता है ना, उसको तो आप रिजेक्ट कर दीजिए, क्योंकि निंजा हथौड़ी और निंजा तकनीक से हम नहीं क्वेश्चन कर सकते हैं। क्वेश्चन जो होती है उसको बार बार समझ के, बार बार कोशिश करके, क्योंकि आपने कहावत जरूर सुनी है, करत करत अभ्यास ते जन्मति हो सुजान, रस्सी आवत जात तो शिल्पे परत निशान। कि जो बच्चा बार बार कोशिश करता है उसको कामयाबी भी मिलती है, और जो निंजा टेक्निक के चक्कर में पड़ा रहता है और जो ट्रिक के पीछे भाग रहा होता है वो कामयाब कभी नहीं होता, क्योंकि ये कभी भी सटीक नहीं बैठता है। ट्रिक जो होती है कभी सटीक नहीं होती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। अब इसी क्वेश्चन को देख लीजिए, यहाँ क्वेश्चन है नाभिक का महत्वपूर्ण कार्य क्या है। अब जिन बच्चों को पता होगा, जिन्होंने कभी सुना होगा, पढ़ा होगा, वो फटाक से आंसर इसका दे देंगे। जैसे कि आपको पता है कि इसका आंसर डायरेक्ट जो होगा सेलुलर प्रजनन में होगा, यानी नाभिक जो है महत्वपूर्ण कार्य सेलुलर प्रजनन में करता है, क्योंकि नाभिक के विखंडन से ही दूसरे जीवों की उत्पत्ति होती है। ये आपको पता होना चाहिए। आपको पता है कि जब मेल फीमेल की गैमेट जब आपस में मिलते हैं तो स्पर्म के जो है टेल पीछे रह जाती है और सिर्फ उसका न्यूक्लियस ही जो है एग में जाती है और वहाँ से ही प्रजनन जो है स्टार्ट होती है। तो इसका मतलब सेलुलर प्रजनन ही नाभिक का महत्वपूर्ण कार्य है और नाभिक महत्वपूर्ण यहाँ पर रोल भी अदा करता है। अब देखिए इसका आंसर समझती, इसलिए मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया, ठीक है। अगर आपको भी पता होता तो आप भी फटाक से इसका आंसर लिख देते होंगे। बहुत से बच्चों ने जो है नॉलेज लगा के इस आंसर का दिया है जवाब, जो कि बहुत अच्छी बात है। तभी मैं हमेशा कहता हूँ कि ट्रिक सटीक नहीं होता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या होता है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है, बहुकोशिकीय से क्या तात्पर्य है? बहुकोशिका का मतलब होता है यूनिसेलुलर। आखिर यूनिसेलुलर हम किसके लिए यूज करते हैं? क्या एकल कोशिका जीव के लिए यूज करते हैं? क्या साइटोप्लाज्मिक प्रक्षेपण से अमीबा की गति और भोजन में मदद करता है? क्या एक से अधिक कोशिका से बने जीव की बात हम करते हैं, या ऊतकों का एक समूह जो मिलकर विशेष कार्य करते हैं? क्वेश्चन यहाँ पर बहुत इंटरेस्टिंग है, बट सबसे पहले आपको इसका आंसर देना है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो फटाक से आंसर मुझे दीजिए, कमेंट कीजिए और अपने नोटबुक पर लिखिए, क्योंकि बाद में हमें एनालाइज भी करने कि हमने कितने क्वेश्चन का आंसर जो है सही किए। तो क्वेश्चन तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि बहुकोशिकों से क्या तात्पर्य है। हम multi cellular, unicellular, one cellular के बारे में हमेशा पढ़ते हैं, तो यहाँ हमसे पूछ लिया है, लिया है यूनिसेलुलर यानी बहुकोशिकीय से क्या तात्पर्य है। तो देखा जाए एकल कोशिका जो होता है ये तो नहीं होती है, एक कोशिकीय तो नहीं हो सकती है कि बहुकोशिकीय की बात कर रहा है, एक को, एकल कोशिका जीव तो हो नहीं सकता। तो इसका मतलब देखा जाए तो ए ऑप्शन यहाँ पर रिजेक्ट हो रहा है, ए ऑप्शन इनकरेक्ट बता रहा है। बी देखिए, साइटोप्लाज्मिक प्रेक्षण जो अमीबा की गति और भोजन मदद करता है। भाई अमीबा की बात कर दिया गया यहाँ पर तो क्वेश्चन ऑटोमेटिक गलत हो गया। क्यों? क्योंकि अमीबा जो होता है वन सेलुलर होता है और हमसे यहाँ पर यूनिसेलुलर की बात कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब बी ऑप्शन भी यहाँ पर रिजेक्ट हो गया। सी कहता है एक से अधिक कोशिका से बना होता है। हाँ देखिए यूनिसेलुलर जो होता है एक से अधिक कोशिकाओं से बना होता है, यानी देखा जाए तो सी ऑप्शन आपका सही है। और जिन बच्चों ने सी ऑप्शन पर अपना दिमाग लगाया था और जिनका सच्ची में सी ऑप्शन था, वो सारे बच्चों का क्वेश्चन जो है सही जाएगा। और एग्जाम में भी इसी तरह से दिमाग लगाना है और अपना आंसर जो है स्पष्ट रूप से देना है, ट्रिक का इस्तेमाल नहीं करना है। चलिए देखते हैं ट्रिक के न इस्तेमाल करते हुए अपना अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से विषम समूह का चयन करें। मतलब है कि इसमें से कौन सा जो है आपका पार्ट है जो ऑड नंबर को दर्शाता है, और तीन जो होंगे इवन नंबर होंगे यानी सही क्रम होंगे, और एक जो होगा गलत क्रम होगा। तो आपको बताना है कि वो गलत क्रम कौन सा है, यानी कौन विषम समूह है। क्या ए क्लोमोमाइडोमोनस पैरामीशियम बैक्टीरिया, या बी कवक पौधा जानवर, या सी शुक्राणु न्यूरॉन अमीबा, और डी स्लेडेन श्वान विर्चो। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगता है आप अपना माइंड से जो है समझ के इसका आंसर दे सकते हो, ठीक है। बट ट्रिक इस्तेमाल कभी ना करना, ठीक है।
आप अपना आंसर जो है कोई भी माध्यम से मुझे दे सकते हो, चाहे व्हाट्सएप पे, ठीक है, चाहे आप जो है अपना बातें जो है आप कमेंट बॉक्स पे भी रख सकते हो, क्योंकि नंबर तो आपको सभी इसमें दिए हुए हैं, हमने यहाँ पर हर चीज़ की प्रावधान किया हुआ है। तो आप अपना आंसर सोच लिए होगे और मुझे किसी न किसी माध्यम से ज़रूर भेजोगे, अच्छी बात है। क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा कि निम्नलिखित में से विषम समूह का चयन करें, यानी ऑड नंबर आपको चयन करना है। ये ऑप्शन यहाँ पर कहता है क्लोमाइडोमोनस पैरामीशियम बैक्टीरिया। तो ये क्लोमाइमोनस के बाद पैरामीशियम आता है, फिर बैक्टीरिया के समूह का होता है स्थान। तो देखा जाए तो ये तो है सम सम है, यानी एक सही क्रम है, ये विषम तो है नहीं। बी कहता है कवक पौधा जानवर, कवक पौधा जानवर, कवक के बाद पौधा का स्थान आता है और पौधे के बाद जानवर का स्थान आता है। तो ये तो हो गया सम संख्या, ये विषम समूह नहीं हुआ, ये भी सम हुआ, यानी ये भी जो है सही क्रम है, लेकिन हमसे जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ लिया है विषम समूह पूछ लिया है। तो देखा जाए सी ऑप्शन पे नजर करें तो शुक्राणु, न्यूरॉन, अमीबा। अरे भाई शुक्राणु, शुक्राणु के बाद न्यूरॉन और न्यूरॉन के बाद अमीबा, ये कैसी बात बता रहा है यार। ये ऑप्शन तो बिल्कुल ही ऑड है। देखिए क्वेश्चन पढ़ने से हमें पता लग जाता है कि, और देखिए शुक्राणु, न्यूरॉन, अमीबा, अब शुक्राणु के न्यूरॉन से क्या संबंध है और न्यूरॉन से अमीबा का क्या संबंध है, ये तो कोई सीक्वेंस बनी नहीं। इसका मतलब यहाँ पर सी जो है विषम समूह का चयन कर रहा है, विषम समूह ही दर्शा रहा है। तो आपका आंसर यहाँ पर सी है, सी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो। और जिन बच्चों ने सी ऑप्शन चुना है उन सबका आंसर जो है परफेक्ट है, सही है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि पादप कोशिका की कोशिका भित्ति बनी होती है। जो पादप कोशिका होते हैं उसकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? क्या ए ग्लूकोज का बना होता है, या बी फ्रुक्टोज का बना होता है, या सी प्रोटीन का बना होता है, या डी सेलुलोज का बना होता है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो फटाक से इसका आंसर दीजिए, और जो बच्चे आंसर नहीं दे रहे हैं उनको देना चाहिए। आपको पता है कि यहाँ पर Tripan study centre ने और वीडियो की तरह, यानी बहुत से जो चैनल बना रखे हैं यूट्यूब पर, वो सारे के सारे जो है यहाँ पर क्वेश्चन पे टिक लगा के आपको दर्शाते हैं या उसको रंगीन कर देते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। कारण क्या है? कारण ये है कि मैं आपका एक अलग ही अंदाज दे रहा हूँ। कारण ये होता है कि पहले जो है म्यूट करके वीडियो को सारे ऑप्शनों को आप आंसर लिख लीजिए और फिर बाद में इसको समझने के लिए इसको जो है म्यूट को ख़त्म कीजिए और सुनिए। तो इससे ये होगा कि आपको जो है अपनी नॉलेज का जो है पहचान हो जाएगी। अगर मैं यहाँ पर पेंसिल या जो है पेनों का यूज़ करता तो आपको फटाफट आंसर पता लग जाएगा। और आप, मैं जानता हूँ कि कोई बच्चा जो होगा सामने पड़ा हो और उसको न इस्तेमाल करे तो हो नहीं सकता। इसलिए यहाँ पर मैंने जो है ऐसा प्रावधान बनाया है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगर म्यूट करके अगर पूरी वीडियो देख लेते हो और निशान लगा लेते हो तो जर्नल सी बात है आपका जो है पेपर के लिए बहुत ही अच्छा तैयारी हो सकता है। और शायद ही ऐसा यूट्यूब में कहीं होगा जो इस तरह का जो है कार्य किया होगा, लेकिन मैं तो सिर्फ आपके लिए कार्य करता हूँ, इसलिए ऐसा वीडियो बनाता हूँ। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी हम एनालाइज करके देख लेते हैं कि पादप कोशिका की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है। जो पादप कोशिका यानी पौधे का कोश, पौधे पादप कोशिका यानी पौधे की बात कर रहा है, उसकी कोशिका भित्ति किस चीज़ की बनी होती है? क्वेश्चन साफ है। देखिए ग्लूकोज का तो बना हुआ नहीं होता है, पौधों में ग्लूकोज जो है बात नहीं आती है, फ्रुक्टोज की भी नहीं आती है, और प्रोटीन की तो बात आएगी नहीं क्योंकि प्रोटीन तो नहीं रहती है इसमें। यानी ए बी सी जो है बिल्कुल ही ऑड ऑप्शन है, बिल्कुल रिजेक्टेड ऑप्शन है। तो सी डी जो है आपका सही है सेलुलोज। देखिए पादप कोशिका की कोशिका भित्ति जो होती है सेलुलोज का बना होता है, यानी डी ऑप्शन आपका सही है, डी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो।